बात कुछ राजनीतिक खबरों की करते हैं। भोपाल में स्वास्थ्य मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने पूर्व मंत्री इमरती देवी से मुलाकात की है। इमरती देवी का कहना है कि बीजेपी ज्वाइन करने के बाद उनकी किसी से मुलाकात नहीं हुई थी, इसलिए वो नेताओं से मुलाकात कर रही हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि उन्हें किसी पद का लालच नहीं है, जो भी ज़िम्मेदारी मिलेगी उसे पूरी ईमानदारी से निभाएँगी। साथ ही उन्होंने कहा कि वो ज्योतिरादित्य सिंधिया को केंद्र में मंत्री के पद पर देखना चाहती हैं। सिंधिया देश के लिए बेहतर काम करेंगे।
सरकार में पूर्व मंत्री रही इमरती देवी हमारे साथ है। अभी गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा से उनकी मुलाकात हुई है, चर्चा हुई है। दीदी, क्या बातचीत हुई मंत्री जी से?
मैं जब से दिल्ली से लौट के आया हूँ, जब से सदस्यता ली है हमने बीजेपी में तो मैं किसी नेता से अभी तक नहीं मिली, लेकिन आज मैंने टाइम लिया था दो तीन दिन पहले, कल मुख्यमंत्री जी से भी मिले, हम प्रदेश अध्यक्ष से भी मिले, सम्माननीय हम मिश्रा जी से भी मिले, और अब एक पार्टी में है तो मिलना जुलना तो रहेगा। वो जो राजनीति की बातें हैं, चुनाव की हैं, ये सब होती ही हैं, इसमें कोई चोरी की बात तो है नहीं। और हम तो जब आ, आ, वो बीजेपी में थे, मैं कांग्रेस में थी, जब भी हमारी मुलाकात होती थी, क्यों कि हम एक ही शहर से आते हैं, पड़ोसी हैं, हमारे उनके पारिवारिक संबंध हैं, उनके परिवार और हमारा परिवार, हम एक होकर रहते हैं, तो पार्टी से मतलब थोड़ी है।
दीदी, मंत्रिमंडल विस्तार की भी संभावना है, जल्दी मंत्रिमंडल विस्तार हो सकता है, उसको लेकर भी कोई चर्चा हुई आपकी?
नहीं, हमारी कोई चर्चा नहीं हुई। और आपने देखा होगा इमरती देवी को तो, और देखते रहना कि कोई बात का लालच नहीं रखती, जब जो मिल जाता है उसे लेकर निभाती बड़ी जिम्मेवारी से हैं। कांग्रेस पार्टी में जब थी तो मुझे महिला बाल विकास मिला था, तो आपने देखा मैंने पूरे महिला बाल विकास में काम किया है। और मैं जब केंद्र में बीजेपी की सरकार थी और यहाँ राज्य में कांग्रेस की, फिर भी मैं मैं वहाँ से अपने अवार्ड लेके आई हूँ काम करने में। और आज भी जो भी जिम्मेवारी देगी हमें बीजेपी सरकार, उसमें पूरी जिम्मेवारी के साथ काम करूँगी। कभी ऐसा कोई लाल और लालच तो नहीं रहा मुझे।
हाल ही में उपचुनाव होने वाले, आपकी सीट पर भी उपचुनाव है, क्या उसको लेकर कोई चर्चा हुई?
नहीं, जो मेरे साथी हैं 2008 से अभी तक सब मेरे साथी, चाहे कांग्रेस के हो चाहे बीजेपी, सब मेरे साथ हैं और मैं उनके बल भरोसे पे चुनाव लड़ूँगी। जो मुझे बासठ बासठ हज़ार से जिताते हैं, और तो ए, एक पार्टी नहीं, मेरे संबंध पारिवारिक संबंध है पूरे क्षेत्र में, और वो पूरे परिवार मुझे वोट देगा, मुझे पूरा विश्वास है। और मैं अच्छे से अच्छे वोटों से डबरा विधानसभा से जीत के आऊँगी, इसलिए कि बच्चे से लगा के और बूढ़े तक जवान सब मुझे बहुत चाहते हैं और मैं भी उन्हें बहुत चाहती हूँ दिल से, डबरा विधानसभा की जनता को, इसलिए मुझे भरोसा है उन पर।
आपका कहना था कि ज्योतिरादित्य सिंधिया की उपेक्षा हुई लगातार कांग्रेस में, जिसके कारण अब वो भाजपा के साथ हैं, तो अब भाजपा में उनको क्या जिम्मेदारी मिल सकती है?
तो उपेक्षा हुई है तो आपने देख लो कि उनने क्या कर दिया, और जो उन्हें अब जो जिम्मेवारी मिलेगी वो भी मध्य प्रदेश में पूरी तरीके से पूरे देश में अपनी जिम्मेदारी, हिंदुस्तान में जो भी उन्हें जिम्मेवारी केंद्र में मिलेगी तो वो पूरे देश में अच्छे से अच्छा काम करेंगे। वो तो गरीब, गरीबों के लिए, एससी के लिए, व्यापारियों के लिए, दुकानदारों के लिए लड़ाई लड़ते हैं। वो एक जुझारू नेता हैं, संघर्षशील नेता हैं, काम करने वाले नेता हैं और ज़मीन पर उतरने वाले नेता हैं।
आप केंद्र में उन्हें मंत्री देखना चाहते
हाँ, बनेंगे, देखना चाहती हूँ।
हैं। तो भाजपा की नेता इमरती देवी हमारे साथ थी और उन्होंने तमाम सारे मुद्दों पर हमसे चर्चा की और साफ तौर पर उनका ये कहना था कि चुनाव, उपचुनाव की तैयारियां शुरू हो गई हैं, मंत्रिमंडल की अटकलें जारी हैं। उन्होंने ये कहा कि जो पद उन्हें भाजपा के आला कमान द्वारा निर्धारित किया जाएगा वो उस पर काम करेंगी।